Hello everyone, welcome to Learner Bee Extra. I am Shivani Chauhan. इस वीडियो में हम लोग देखेंगे Class9th Maths की बुक का चैप्टर 1 Exercise 1.3 के क्वेश्चन नंबर 2 और 3 हम इसमें कवर कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर 1 हम लोग पहले कवर कर चुके हैं और इससे पहले की एक्सरसाइजेस भी। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 2 जो है इसमें हमें बोला गया है कि आपको बता दिया है कि जो वन अपॉन सेवन है ना उसकी वैल्यू होती है zero point one four two eight five seven का बार। बार का मतलब होता है ये वाला नंबर जो है वो बार बार रिपीट हो रहा है। तो अब आपसे पूछा गया है can you predict what decimal expansion of two by seven, three by seven, four by seven, five by seven, six by seven are without actually doing the long division. तो बिना लॉन्ग डिवीजन करे, मतलब आप टू बाई सेवन की बिल्कुल उसको डिवाइड करें या फिर थ्री बाई सेवन, इन सबको बिना डिवाइड करे क्या आप आंसर निकाल सकते हैं? तो हाँ, आप आंसर निकाल सकते हैं। कैसे, देखिए ज़रा यहाँ पे आप लोगों को वन अपॉन सेवन की वैल्यू दे रखी है ये, तो टू अपॉन सेवन की वैल्यू क्या होगी? ये जो गिवन है zero point one four two eight five seven, ठीक है, इसकी ये किसकी वैल्यू गिवन है? ये हमें गिवन है वन अपॉन सेवन की। तो आप टू अपॉन सेवन की वैल्यू कैसे निकालोगे? देखो यहाँ पे बता रखा है और यहाँ पर देख लो, टू अपॉन सेवन की वैल्यू क्या करोगे, ये जो है ना नंबर, इसकी 2 से मल्टीप्लाई कर दोगे, तो two into zero point one four two eight five seven, जब आप इसकी 2 से मल्टीप्लाई कर दोगे ना तो क्या होगा, 2 है ना, इसको क्या करोगे, ये हो जाएगा zero point two eight five seven one four. तो बेसिकली क्या कर रहे हैं हम लोग, one four two eight five seven की 2 से मल्टीप्लाई कर रहे हैं। तो देखो टू सेवन ज़ा फोर्टीन, फाइव टू फाइव ज़ा टेन, अलेवन, एट टू ज़ा, टू एट ज़ा सिक्सटीन, सेवनटीन, कैरी वन, टू टू ज़ा फोर तो फाइव, फोर टू ज़ा एट और टू वन ज़ा टू और पॉइंट ज़ीरो। तो क्या आ गया हम लोग के पास, ये जो हमारा गिवन था हमें वन अपॉन सेवन की वैल्यू, इसकी हमने क्या करी, मल्टीप्लाई कर दी, ठीक है। ये जो हमें नंबर, ये वैल्यू गिवन है ना, ये वाली देखो, ये वाली जो वैल्यू गिवन है इसकी हमने 2 से मल्टीप्लाई कर दी। जब इसको हम लोग 2 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारे पास आंसर आ जाएगा zero point two eight five seven one four, ठीक है, ये आ जाएगा। इसी तरीके से अगर आप लोगों को थ्री अपॉन सेवन निकालना है, थ्री अपॉन सेवन निकालना है तो ये जो है ना, ये zero point one two eight five seven, इसकी मल्टीप्लाई क्या करोगे, 3 से कर दोगे। फिर उसके बाद अगर आप लोगों को फोर अपॉन सेवन निकालना है तो ये जो है इसकी मल्टीप्लाई 4 से करो, कर दोगे। फाइव अपॉन सेवन निकालना है तो ये जो हमें गिवन है zero point four two eight five seven, इसकी मल्टीप्लाई 5 से कर दोगे। सिक्स अपॉन सेवन निकालना है तो 6 से कर दोगे। सेवन अपॉन सेवन निकालना है तो 7 से कर देना। इसी तरीके से जिसकी भी वैल्यू आपको निकालनी है ना, जैसे कि टू अपॉन सेवन निकालना था तो ये जो हमें गिवन था ये वाला, ये वाला है ना, ये गिवन था, इसकी मल्टीप्लाई आप लोगों ने क्या कर दी, 2 से कर दी यहाँ पे। फिर थ्री अपॉन सेवन निकालना था तो इसकी मल्टीप्लाई 3 से कर दी, फिर 4 से कर दी, 5 से कर दी, 6 से कर दी, और हमारी जो हमें वैल्यूज़ चाहिए थी वो निकाल ली। तो दस without actually doing the long division we can predict the decimal expansion of the given rational number by multiplying them with their respective numbers. इनसे मल्टीप्लाई करके आपने आंसर निकाल लेना है। तो क्वेश्चन नंबर 2 ईजी था, ठीक है।
है ना, इजी था ना, नहीं लगा या लगा बता देना यार, नहीं लगाओ तो एक बार दोबारा से देख लेना, दोबारा से देखोगे तो और अच्छे से समझ में आ जाएगा। बेसिकली हम लोगों को सिर्फ एक सिंपल सी चीज़ करनी है कि ये जो नंबर है इसको वन अपॉन सेवन था तो फिर टू से मल्टीप्लाई कर दो, two upon seven, three upon seven निकालना है तो थ्री से मल्टीप्लाई कर दो, है ना, फोर अपॉन सेवन निकालना है तो फोर से, इसी तरीके से कर दोगे तो आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री जो है वो है express the following in the form P upon Q. तो ये जो है ना, ये वाला क्वेश्चन ना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में सबसे ज़्यादा एक्चुअली यही पूछा जाता है इस चैप्टर से, ठीक है। तो ये अच्छे से करना, P upon Q, P upon Q की फॉर्म में आप लोगों को इसको एक्सप्रेस करना है, पॉइंट सिक्स बार को, इसको, इसको, है ना। तो where P and Q are the integers, integers का क्या मतलब है कि वन टू थ्री कुछ भी हो सकते हैं, बट क्यू जो नीचे वाला है अपॉन में वो ज़ीरो नहीं है, वरना तो सब कुछ इन्फिनिटी हो जाएगा, not defined हो जाएगा। तो ये सब चीज़ें भी सीखने की है, बट अभी ज़रूरत नहीं है। तो अभी आप लोगों को क्या बोला गया है कि भाई एक्सप्रेस करके दिखाओ हमें इसको। ये तो देखो पॉइंट में है, ये ज़ीरो पॉइंट सिक्स बार को आप लोगों को पी अपॉन क्यू में एक्सप्रेस करके दिखाना है, तो भाई करके दिखा दो, इसमें कौन सा है, सीख लेते हैं, देखो कैसे करते हैं। तो हमें क्या करना होगा, यहाँ पे मैं आपको करके दिखा रही हूँ, यहाँ पे देखो सोल्यूशन है, साथ साथ मैं आपको समझा रही हूँ। देखो जो आपको गिवन है ना, ये zero point, zero point six bar, तो इसमें क्या करना है, इसमें ऐसे करके एक्स की value let x is equals to zero point six का बार, ठीक है, एक्स की हमने ज़ीरो पॉइंट सिक्स का बार है ना, इसको एक्स मान लिया। अब देखो ये जो बार होता है ना, इसका मतलब होता है कि ये वाला नंबर बार बार रिपीट हो रहा है, तो ये क्या हो जाएगा zero point six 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 six, ठीक है, ये चलता जाएगा। तो since there is one repeating digit, क्योंकि यहाँ पर एक रिपीट होने वाली डिजिट है तो इसको बार बार लिख सकते हैं। फिर आप लोग क्या करेंगे, we will multiply both the sides by ten, we will multiply both the sides by ten. तो टेन से आप लोग दोनों की दोनों साइड्स को क्या करोगे, मल्टीप्लाई कर दोगे। इसको एक इक्वेशन चलो वन मान लेते हैं। इधर और इधर दोनों तरफ आप क्या करोगे, मल्टीप्लाई कर दोगे। तो x को इधर रख दो, ठीक है। अब क्या करना है, ये क्या हो जाएगा, x की जगह क्या हो जाएगा, टेन एक्स हो जाएगा। और इस ऐसे लिखते हैं, देखो इसको इक्वेशन मत, मत, मत मानो, ये क्या हो गया, x is equals to zero point six bar की जगह आप लोग ये लिख दो zero point six six six. अब हम लोग इसको दोनों तरफ टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, ten x is equals to zero point six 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 into ten, ten से मल्टीप्लाई कर दोगे तो ये क्या हो जाएगा, ये तो टेन एक्स हो जाएगा, ठीक है।
अब इस वाले को इक्वेशन वन मान लेना। ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा, आप टेन से मल्टीप्लाई करते हैं ना जिस भी चीज़ की, तो यहाँ पे पॉइंट था ना, आप मल्टीप्लाई करके देखो, मैं दिखा देती हूँ शॉर्ट में, सिक्स सिक्स था, इसकी मल्टीप्लाई अगर आप लोग टेन से करोगे तो ये तो दोनों जीरो जीरो हो जाएगा, फिर यहाँ पे क्रॉस लगाते हैं, फिर वन सिक्स जा सिक्स, वन सिक्स जा सिक्स, तो ये क्या हो जाएगा जीरो सिक्स सिक्स, ये हो जाएगा। अब देखो ये क्या है, पॉइंट के बाद दो नंबर है ना, तो दो नंबर के बीच में ऐसे करके पॉइंट लग जाता है, यही डिवीजन होता है। इसी तरीके से है ना, पीछे से दो नंबर के बाद पॉइंट लग जाएगा क्योंकि इस पॉइंट के बाद दो नंबर थे। ये तो हमने डिवीजन बचपन में भी सीखा हुआ है, ऐसे ही करते हैं। तो आप अगर नहीं समझ में आ रहा है, ध्यान नहीं अभी आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। आप लोग क्या करेंगे, जब भी आप जैसे कि जीरो पॉइंट ऐसे सिक्स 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 है और टेन से मल्टीप्लाई हो रही है, तो एक सिक्स ना पॉइंट के आगे लगा दो और एक सिक्स ऐसे लिख दो, ठीक है, सिक्स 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 इस तरीके से आप लिख दोगे। अब इस वाले को इक्वेशन टू मान लो। हम्म, अब क्या करो, ऐसे करके subtracting equation, subtracting two from one, ठीक है, टू फ्रॉम वन सब्ट्रैक्ट करो आप, तो हम इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे, ठीक है, इसमें से इसको, इस वाले में से इस वाले को, तो ten x minus x is equals to six point six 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 minus zero point six six six, है ना, कुछ भी लिख सकते हो क्योंकि वो तो बार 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 रिपीट ही हो रहा है। तो बेसिकली आप लोगों का क्या होगा, यहाँ पर टेन एक्स माइनस एक्स क्या हो जाएगा, नाइन एक्स हो जाएगा, और इसमें से इसको माइनस करोगे तो यहाँ पे देखो ज़रा zero six point six six six, क्योंकि ये तो बढ़ता जा रहा है ना, कितने भी सिक्स ऐड कर सकते हो आप, और ये क्या है सिक्स सिक्स सिक्स, तो सिंपल सा ये तो कट जाएगा आपस में, क्या बचेगा सिक्स बचेगा। तो यहाँ पे इधर क्या बचा, इधर सिक्स बचा। अब एक्स की वैल्यू निकालनी है तो एक्स को अकेला छोड़ दो, ये क्या हो गया सिक्स अपॉन नाइन हो गया। अब ये थ्री से कट जाएगा, थ्री टू जा सिक्स और थ्री थ्री जा नाइन, यानी कि जो x की वैल्यू आ गई वो क्या आ गई, टू अपॉन थ्री आ गई, है ना। तो आ गया समझ x की वैल्यू, यानी कि जो x को हमने क्या माना था, x को तो हमने ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सिक्स माना था। आप इसको यहाँ से चाहे हटा सकते हो ऐसे करके, फिलहाल आप ये देख लो यहाँ से कि x की वैल्यू आपने क्या मानी थी, ज़ीरो पॉइंट ये मानी थी, तो x की जगह हो जाएगा ज़ीरो पॉइंट सिक्स का bar is equals to two upon three, आपका आंसर आ गया। हम लोगों ने क्या क्या किया है यहाँ पर देखो कि we will ये x let x is equals to zero point zero six का बार, फिर x की वैल्यू क्या है, ठीक है, x क्या है ज़ीरो पॉइंट सिक्स का बार है, तो बार का मतलब कितनी बार भी रिपीट कर सकते हो। अब हम ये x is equals to this हो सकता है, फिर इन दोनों को हम लोग क्या मल्टीप्लाई करेंगे, टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो दोनों तरफ, तो ये टेन एक्स हो गया, सिक्स पॉइंट सिक्स सिक्स हो गया। अब टू में से वन को माइनस कर देंगे तो ये देखो ये माइनस हो रहा है, नाइन एक्स हो गया, और फिर उसके बाद नाइन को इधर भेज देंगे तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई, टू अपॉन थ्री, एक्स की वैल्यू हमारे पास यहाँ पर आ गई। तो यहाँ पर अगर हम इसे देखें तो ये क्या हो गया, ये हो गया टू अपॉन थ्री। तो फर्स्ट पार्ट आ गया समझ। अब अगर फर्स्ट पार्ट आ गया है तो बाकी के पार्ट्स भी बिल्कुल सेम ही हैं और ये इंपॉर्टेंट भी हैं तो अच्छे से करने भी होंगे। तो देखो ये हटा दो। हम्म, अब देखो हमारे पास x क्या गिवन है, हमें 0.47 गिवन है, फोर सेवन का बार। अब देखो बार किस पे है, बार सिर्फ और सिर्फ सेवन पे है, तो जिस पर बार होता है सिर्फ उसी को रिपीट करते हैं। तो हम लोग क्या करेंगे, ये है तो इसके x is equals to हम लोग ले लेंगे कि ये है 0.7 बार। तो हम लोग एक और क्या लिख सकते हैं x को, हम लोग x को ये लिख सकते हैं zero point four seven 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 dot dot dot, क्योंकि कितनी बार भी ये चल रहा है। तो इसको हम लोग इक्वेशन नंबर वन बना देते हैं। अब हम लोग क्या करते हैं, टेन से मल्टीप्लाई, वही पहले जैसा multiply equation one from ten by ten by ten, multiply equation one by ten both the sides, both sides, मतलब दोनों तरफ आप लोग टेन से मल्टीप्लाई कर दीजिए। तो ten into x is equals to इधर क्या हो जाएगा zero point four seven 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 into ten, इधर भी टेन से मल्टीप्लाई कर दो तो ये क्या हो जाएगा टेन एक्स हो जाएगा। और ये जैसे कि मैंने आपको बताया था कि जब भी टेन से मल्टीप्लाई होगी तो ये वाला जो नंबर है पॉइंट से इधर चला जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा यहाँ पर टेन से मल्टीप्लाई करोगे तो ये हो जाएगा फोर पॉइंट सेवन सेवन, है ना। बट ये जो क्वेश्चन है इसमें फोर पॉइंट सेवन सेवन हमें कुछ बात नहीं बनेगी क्योंकि इसे इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो कुछ निकलेगा ही नहीं। अब हम क्या करेंगे, इसको इक्वेशन टू मान के आप फिर से टेन से मल्टीप्लाई करोगे तो मल्टीप्लाई अगेन बाय टेन, या तो आप लोग एक बार हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर सकते हो या फिर चलो कोई बात नहीं, यहाँ पे हम लोग multiply by ten both sides फिर से आप लोग करोगे। यहाँ पे दो बार करना पड़ रहा है क्योंकि हमें कॉन्क्रीट सोल्यूशन नहीं निकलेगा, पी को पी अपॉन क्यू में नहीं आ पाएगा। फिर से मल्टीप्लाई करोगे टेन से और इधर भी टेन से मल्टीप्लाई करोगे तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा हंड्रेड एक्स और इधर क्या आ जाएगा फोर्टी सेवन पॉइंट सेवन आ जाएगा। ये इक्वेशन थ्री हो जाएगी, है ना। अब ये फोर पॉइंट सेवन सेवन था और ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा फोर्टी सेवन पॉइंट सेवन। अब थ्री में से वन टू को माइनस कर दोगे तो यहाँ पे देखो ये इतना आ गया समझ में, हमने क्या क्या किया हुआ है यहाँ पर। एक्स को आ, हम लोगों ने जो ज़ीरो पॉइंट फोर सेवन था ना उसमें सेवन पे बार था तो उसको हमने एक्स मान लिया, ठीक है। फिर उसके बाद हमने इसको दोनों तरफ इस इधर और इधर टेन से मल्टीप्लाई कर दिया तो टेन एक्स हो गया और zero point four triple seven into ten कर दिया तो ten x equals to four point seven seven. But यहाँ पे हमारी कुछ बात बन नहीं रही, इसमें से इसको माइनस करेंगे तो ज़्यादा कुछ हमें मिलेगा नहीं। फिर हमने टेन से फिर से मल्टीप्लाई किया तो ये हो गया हंड्रेड एक्स हो गया है और ये हो गया है फोर्टी सेवन पॉइंट सेवन। तो ये इसमें से अब इसको माइनस कर देंगे, थ्री माइनस टू करेंगे तो hundred x minus ten x. अब देखो यहाँ पे हमने ये किया हुआ है hundred x minus ten x और forty seven point seven seven into four point seven. तो ये देखो ये क्या होगा, आप ज़रा यहाँ पे इधर कर लेते हैं थोड़ा सा।
ये हो गया है। अब आपको ये इसमें से इसको माइनस करना है, तो स्पेस की कमी हो रही है यार, चलो यहाँ कर लेती हूँ, ठीक है, इसको भूल जाओ। इक्वेशन थ्री और ये पहले थोड़ा सा देख लो, फिर उसके बाद मैं करके दिखा दूँगी। आ, ये वाला थ्री है ना, तो three minus two, equation three minus two करेंगे तो यानी कि hundred x minus ten x is equals to forty seven point seven seven minus four point seven seven, यहाँ पे ये पॉइंट है, क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा नाइन्टी एक्स और ये क्या हो जाएगा फोर्टी सेवन माइनस फोर क्या हो जाएगा फोर्टी थ्री और ये पॉइंट सेवन सेवन था। आपने ये देखो कहीं पर तीन लगा दिए सेवन, कहीं पर दो लगा दिए, कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि रिपीट हो रहा है, कितने भी लगा सकते हो। तो ये फोर्टी थ्री हो गया इधर, तो x is equals to forty three upon ninety, तो क्या आ गया फोर्टी थ्री अपॉन नाइन्टी आ गया आंसर, सिंपल सा फोर्टी थ्री अपॉन नाइन्टी, यानी कि zero point four seven bar is equals to forty three upon ninety, ये हमारा आंसर यहाँ पर आ चुका है। तो हमने क्या क्या किया है, अब मैं यहाँ पे एक बार फिर से समझा दूँ। X is equals to zero point four seven का बार था, ठीक है, तो उसके बाद हमने ऐसे करके लिख लिया, बार था तो बार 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 कितनी भी बार लिख सकते हो। फिर इसको टेन से मल्टीप्लाई किया तो हमारे पास ये वाला आ गया। फिर उसके बाद हमने फिर से टेन से मल्टीप्लाई किया क्योंकि बात नहीं बन रही थी। आप स्टार्टिंग में हंड्रेड से भी मल्टीप्लाई कर सकते थे, बट टेन टेन करके क्या, ताकि सेम बना रहे सारे क्वेश्चंस में। फिर हमने हंड्रेड एक्स हो गया, फिर इससे इसको माइनस कर दिया, माइनस कर दिया तो ये फोर्टी थ्री हो गया, नाइन्टी को नीचे ले आए, अब इससे आगे तो डिवाइड नहीं होगा, तो एक्स क्या हो गया फोर्टी थ्री अपॉन नाइन्टी, और एक्स क्या था zero point four seven is equals to forty three upon ninety. ये हमने रेशनल नंबर के फॉर्म में दिखा दिया है। अब इसका जो नेक्स्ट वाला पार्ट है उसमें हम लोग क्या करेंगे, क्वेश्चन नंबर थ्री जो है इसको कर देते हैं। क्वेश्चन इसका जो थर्ड पार्ट है, थर्ड पार्ट में हम लोगों को क्या बोला हुआ है, थर्ड पार्ट में हमारे पास है आ, ये रहा x की वैल्यू क्या है थर्ड पार्ट में, x की वैल्यू है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो वन का बार है ना, ये है x की वैल्यू। अब ये देखो ये बार बार रिपीट हो रहा है, इसका मतलब इसको क्या लिख सकते हैं हम लोग, zero point zero zero one zero zero one, इस तरीके से ये बार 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 रिपीट हो रहा है। अब ज़रा देखो यहाँ पर वन टू थ्री, तीन बार है ना, क्योंकि तीन, अब देखो इससे पहले ना एक पे बार था, बट यहाँ पे देखो यहाँ पे तीन पे बार है, तो इसका मतलब तीन टाइम जीरो से मल्टीप्लाई कर दो तो इजी हो जाएगा। थ्री टाइम जीरो से मल्टीप्लाई कर दो तो ये जो हम लोगों ने लिया था इसको दोनों तरफ वन थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर दो, thousand x is equals to इसको जो है zero point zero zero one को आप लोग कर दो मल्टीप्लाई वन थाउजेंड से, ये क्या हो गया, ये हो गया वन थाउजेंड एक्स और ये क्या हो गया वन टू थ्री, तो इधर आ जाएगा वन है ना, वन पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो वन, इस तरीके से आंसर आ जाएगा, ऐसे चलता जाएगा। अब आप लोग क्या करोगे, ये वाली जो इक्वेशन थी ना ये वाली, कौन से वाली, ये वाली। अब इसको ऐसे लिख सकते हैं, तो मैंने आपको दिखाया था। अब इसको हम अगर इक्वेशन के फॉर्म में लिखें तो इक्वेशन वन है, ये इक्वेशन टू है, टू में से वन को माइनस कर दो, टू माइनस वन करोगे तो one thousand x minus x is equals to one point zero zero one minus zero point zero zero one, तो पॉइंट जीरो जीरो वन तो चला जाएगा, ये क्या बचेगा नाइन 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 एक्स और वन बचेगा यहाँ पर, है ना। तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी, x की वैल्यू आ जाएगी one upon nine nine nine, ये हमारा आंसर आ जाएगा। आ गया समझ? जो अभी हमने इससे पहले वाले तीनों पार्ट्स में करा था वही सेम टू सेम चीज़ हमने यहाँ पर करी है। तो देखो अगर मैं यहाँ से आपको समझाऊँ, देखो आ, हमारा इक्वेशन था, फिर उसके बाद हम लोगों ने ये क्या किया, इसको हमने क्या किया, थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर दिया। एक्स को हमने ये ले लिया था, फिर हमने इसको थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर दिया, तो इसको थाउजेंड से मल्टीप्लाई किया तो ये बना one point zero zero one, thousand x is equal to one point zero zero one, इसकी माइनस इससे कर दी तो one thousand x minus x, और इसकी माइनस इससे करी तो क्या आ गया, वन आ गया। तो one upon one upon nine nine nine, तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई, वन अपॉन ट्रिपल नाइन, हमारे पास एक्स की वैल्यू यहाँ से आ गई है। तो हमारा ये थर्ड पार्ट जो है हो गया है, और आगे के जो पार्ट होपफुली समझ में आ गया होगा, तो आगे के पार्ट जो है हम आगे के वीडियो में देखेंगे। आएगी क्वेश्चन। Thank you.